नमस्कार, स्वागत है आपका Market Times TV में। वो हम नॉन agri कमोडिटीज की बात करें तो नॉन agri कमोडिटीज के अंदर आज जबरदस्त ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है, चाहे वो सोना चांदी हो या फिर basemetal, सभी कमोडिटीज के अंदर ऊपरी स्तरों पर दबाव बनते हुए दिखाई दे रहा है। सोना भी ऊपरी स्तरों से लुढ़क चुका है और अभी फिलहाल अठारह डॉलर पर कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर चांदी की बात करें तो चांदी भी 25 डॉलर के करीब कारोबार करती दिखाई दे रही है। वहीं basemetal में जबरदस्त गिरावट आते हुए हमने देखी है घरेलू बाजारों में, जबकि आज विदेशी बाजार हल्की बढ़त के साथ कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं सबसे ज्यादा गिरावट आई है कच्चे तेल में। कच्चा तेल ऊपरी स्तरों से लुढ़क चुका है और कच्चे तेल में जबरदस्त गिरावट डोमेस्टिक मार्केट में और विदेशी बाजारों में देखने को मिली है। अठहत्तर डॉलर के नीचे कच्चा तेल लुढ़क चुका है। तो ऐसे में आज कौन सी ऐसी कमोडिटीज होगी जहां पर मुनाफा देखने को मिल सकता है और जहां पर खरीदारी या बिकवाली करके पैसा कमाया जा सकता है, ये सब हम जानेंगे। अब सबसे पहले हम बात करेंगे सोने और चांदी के अंदर। सोने की बात की जाए तो सोना अभी फिलहाल उनचास हजार एक सौ बहत्तर पर कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल कल डॉलर के अंदर स्ट्रेंथ देखने को मिली है, जिसकी वजह से सोने और चांदी में ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली हावी होते हुए दिखाई दी है और चांदी भी छियासठ हजार दो सौ अट्ठासी पर फिलहाल कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है। आज भी बाजार आधे फीसद की गिरावट के साथ ट्रेड करते हुए नजर आ रहे हैं। बहरहाल ऊपरी स्तरों पर प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके चलते आज इंट्राडे में दबाव गहरा सकता है। इसीलिए, अ, सोने और चांदी के अंदर इंट्राडे प्रोस्पेक्टिव से आज सेलिंग का कॉल लिया जा सकता है। सोना हो सकता है आपको उनचास हजार से लेकर अड़तालीस हजार आठ सौ के स्तर नीचे में दिखा दे। वहीं अगर चांदी की बात करें तो चांदी भी पैंसठ हजार आठ सौ से लेकर पैंसठ हजार चार सौ तक लुढ़कती हुई दिखाई दे सकती है। शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी सेलिंग की लेकर चला जा सकता है। वहीं लॉन्ग टर्म में अभी भी सिनेरियो पॉजिटिव है, निचले स्तरों पर फिर से खरीदारी हावी होते हुए दिखाई दे सकती है। कल यूएस का जो डाटा निकल कर आया उसने डॉलर को स्ट्रेंथ दी, जिसकी वजह से सोने और चांदी में ऊपरी स्तरों पर दबाव बना है। इसलिए शॉर्ट टर्म में प-, बाजारों के अंदर गिरावट बनती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं अगर बात करें कच्चे तेल की, तो कच्चे तेल में एक अच्छा, अ, गिरावट का दौर जो है वो शुरू हो चुका है। एक फीसद से ज्यादा आज कच्चा तेल घरेलू बाजारों में लुढ़कता हुआ दिखाई दिया है। दरअसल कच्चे तेल में जो गिरावट आई है उसके पीछे का कारण ये है कि चीन और जापान को कहा गया है यूएस की तरफ से कि आप अपना स्टॉक रिजर्व जो है रिलीज करें, जिसकी वजह से कच्चे तेल में ऊपरी स्तरों पर, स्तरों पर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। यानी प्रोडक्शन यानी सप्लाई बढ़ने के चलते और डिमांड के ऊपर भी अभी क्वेश्चन मार्क लगता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से कोरोना के केस फिर से बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं, कहीं ना कहीं मांग को लेकर क्वेश्चन मार्क है कि अब मांग फिर से कम हो सकती है। और वहीं दूसरी तरफ यूएस की तरफ से सप्लाई बढ़ाने के अंदेशे दिए जा रहे हैं। यूएस की तरफ से पहले भी अपने रिजर्व को रिलीज करने के लिए कहा गया था। अब चाइना और जापान को भी अपने स्टॉक के में से रिजर्व को रिलीज करने के लिए कहा गया है। तो सप्लाई बढ़ने की संभावनाओं के चलते और मांग कम होने के चलते कच्चे तेल के ऊपर एक बार फिर से दबाव बना है, जिसकी वजह से कच्चा तेल ऊपरी स्तरों से लुढ़क गया है और अठहत्तर डॉलर के नीचे टेक्निकली गिरना कच्चे तेल के अंदर गिरावट का अंदेशा दिखाता है। वहीं घरेलू बाजारों में भी अट्ठावन सौ रुपए के नीचे कच्चा तेल कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है, सत्तावन सौ के घरों में है। अब उम्मीद ये की जा रही है कि इसी तरह से अगर दबाव आता रहा तो कच्चा तेल जल्द ही पचपन सौ के स्तरों को छू सकता है। वहीं अगर विदेशी बाजारों की बात करें तो विदेशी बाजारों में भी कच्चे तेल के अंदर दबाव कंटिन्यूशन में बना रह सकता है और छिहत्तर डॉलर अब यहाँ से अहम सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर छिहत्तर डॉलर टूटता है तो वापस में नीचे में बहत्तर डॉलर तक भी कच्चा तेल लुढ़कता हुआ दिखाई दे सकता है। अभी जो खबरें निकल कर आ रही हैं कि सप्लाई बढ़ सकती है, इस वजह से लगातार दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। अगर इन खबरों पर पूर्ण विराम लग जाता है तो वापस से कच्चे तेल में तेजी भी बन सकती है, इसीलिए बड़ा कॉशियस ट्रेड करना होगा। कच्चे तेल में इंट्राडे प्रोस्पेक्टिव से ऊपरी स्तरों पर बिकवाली करके चला जा सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी के लिए अभी थोड़ा सा वेट करना चाहिए। आज इंट्राडे में हो सकता है कच्चा तेल आपको छप्पन सौ अस्सी से लेकर छप्पन सौ साठ तक नीचे लुढ़कता हुआ दिखाई दे। वहीं अगर बात basemetal की की जाए तो basemetal में भी ऊपरी स्तरों पर जबरदस्त गिरावट आती हुई हमने देखी है। निकल भी फिसल चुका है, कॉपर में भी गिरावट बनी है और इसी के साथ हम देख रहे हैं कि जिंक भी अपने ऊपरी स्तरों पर लुढ़कता हुआ दिखाई दिया है। बहरहाल सभी कमोडिटीज, नॉन agri कमोडिटीज के अंदर गिरा, गिरावट बनती हुई दिखाई दे रही है। ऊपरी स्तरों पर जबरदस्त मुनाफा वसूली सभी कमोडिटीज के अंदर देखने को मिल रही है और बे, basemetal में चौतरफा बिकवाली आती हुई दिखाई दी है। एलएमई पर भी निकल करीब गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। डेली बेसिस पर एक डेढ़ परसेंट का गिरावट जो है उसके अंदर भी देखने को मिल रहा है। उधर यूएस में नवंबर कंज्यूमर डाटा 10 साल के निचले स्तर पर फिसल चुका है, जिसके चलते basemetals के ऊपर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। लेड, जिंक और टिन में भी गिरावट दर्ज की जा रही है। तो ओवरऑल ट्रेंड की अगर बात करें तो basemetal में ट्रेंड ओवरऑल लॉन्ग टर्म अभी भी पॉजिटिव ट्रेंड बना हुआ है, लेकिन शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी अभी बिकवाली की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। कॉपर में अगर 700 का लेवल टूट जाता है तो कॉपर नीचे में 680 तक भी नीचे लुढ़क सकता है, इसीलिए कॉपर में थोड़ा सा 720 के स्टॉप लॉस के साथ बिकवाली में जाया जा सकता है। वहीं अगर बात करें निकल की, निकल 1480 के आसपास सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है। निकल के अंदर ऊपर में 1520 का लेवल है। आज इंट्राडे में 1480 तक हो सकता है ये गिरावट बढ़ती हुई दिखाई दे। वहीं 1520 का स्टॉप लॉस इसमें बनाकर चला जा सकता है। निकल के साथ साथ लेड और जिंक में भी ऊपरी स्तरों पर फिलहाल दबाव बनता हुआ दिखाई दे सकता है। वहीं अगर नॉन agri कमोडिटीज के अंदर अगर आज की रणनीति की बात करें तो आज सभी कमोडिटीज के अंदर बिकवाली का दौर है, तो आज इंट्राडे में फर्स्ट हाफ में ऊपरी स्तरों पर बिकवाली करके चला जा सकता है। सोना चांदी में भी आज दबाव है। सोना और चांदी में ज्यादा बहुत ज्यादा गिरावट की उम्मीद नहीं, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म में फर्स्ट हाफ में गिरावट बढ़ सकती है। उनचास हजार के आसपास सोना आ सकता है, चांदी भी छियासठ हजार का स्तर तोड़ सकती है। तो सोना और चांदी के अंदर बिकवाली की जा सकती है, कच्चे तेल में आप बिकवाली करके चल सकते हैं। वहीं अगर बात करें basemetal की, तो आज basemetal में भी बिकवाली की रणनीति बनाई जा सकती है।